को ग्रीटिंग। तो वकैब की क्लास को हम आगे बढ़ाते हैं। आज ये सिनोनिम की क्लास को हम कंप्लीट कर देंगे। तो सबसे पहला वर्ड आपके सामने है सिवलरस। ये सिवलरस हमने एंटोनिम में भी पढ़ा था, सिवलरी। तो सिवलरी में आपको बताया था कि शिव के साथ लड़ी, तो शिव क्या थे, पोलाइट थे, यानी वो उनका औरतों के प्रति रिस्पेक्ट थी, तो उन्होंने लड़ाई नहीं की, ठीक है, केवल पार्वती ही लड़ी थी, इतना आपको याद करवाया था मैंने। तो सिवलरस का वास्तव में मीनिंग क्या होता है? सिवलरस का मतलब होता है कि किसी भी आदमी के मन में औरत के प्रति पोलाइटनेस होना या विनम्रता होना, मतलब औरत के प्रति रिस्पेक्ट होना, मतलब ये मैन के लिए यूज किया जाता है। और जिस मैन के अंदर औरत के प्रति रिस्पेक्ट होती है उस मैन को सिवलरस कहा जाता है। इसका जो सिनोनिम होगा वो यहाँ पे हो जाएगा गैलेंट। इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? गैलेंट। गैलेंट के दो मीनिंग होते हैं। एक गैलेंट का मतलब वीर, बहादुर, बोल्ड होता है, साहसी भी आप इसे कह सकते हैं, ब्रेव भी कह सकते हैं। और, और दूसरा इसका मीनिंग होता है सिवलरस, यानी वो आदमी जिसके, जिसके मन में औरत के प्रति रिस्पेक्ट होता है। तो गैलेंट के दोनों मीनिंग आप यहाँ पे कह सकते हैं। क्रूड का मतलब होता है अनरिफाइंड, जो शुद्ध नहीं है, रिफाइंड नहीं है। क्रूड ऑयल आपने सुना होगा। हैंडसम आपको पता ही है। अगला शब्द है टिंकरिंग। टिंकर से बना ये शब्द है, तो टिंकर का मतलब होता है एक प्रकार से जुगाड़बाजी। जुगाड़बाजी आप समझिए कैसे कि एक आदमी है, वो आदमी मतलब घर में जैसे बड़े होते हैं तो जैसे प्लम्बर का काम है वो खुद ही कर लेता है। मान लीजिए कोई जो टैप है वो ख़राब हो गया तो खुद ही ठीक कर ली। मान लीजिए कोई दरवाजे खिड़की कुछ हो गया तो वो भी खुद ही ठीक कर लिया। कंस्ट्रक्शन का कोई काम है वो भी खुद ही ठीक कर लिया। बिजली का इलेक्ट्रिसिटी का थोड़ा मोटा जो काम है वो भी खुद ठीक कर लिया। यानी जो आदमी जुगाड़बाजी होता है उसको सारा काम वो कर लेता, लगभग थोड़ा मोटा वो सा, सारा काम कर लेता, उसको जुगाड़बाजी कहते हैं। ऐसे नहीं कहते कि भाई ये तो जुगाड़ जुगाड़ू है, ये कुछ भी काम दे दो उसको वो कर ही देगा, तो वो एक प्रकार से टिंकरिंग कहलाता है। आगे बढ़ते हैं अगला शब्द। नेक्स्ट वर्ड आपके सामने कवनेंट है। कवनेंट का मतलब होता है लिखित वचन पत्र। जैसे मान लीजिए ऐसे नहीं बोलते भाई मैंने तुम्हें जुबान दी है, जुबान का मतलब होता है बोल के कह दिया। ऐसे नहीं कहते भाई ये तो जुबान का पक्का, इसने जुबान दे दी, ठीक है। लेकिन कई आजकल जुबान से कुछ नहीं चलता, आप सभी को पता सब धोखेबाज हैं, तो आजकल जुबान से काम चलता नहीं है। तो क्या होता है कि जैसे आ, कोई किसी से पैसे लेता है तो पहले क्या होता था, ऐसे आपने सुना होगा अपने मम्मी पापा से या बड़ों से, अपने दादा दादी से, कि पहले लोग ये कह देते कि भाई मैंने जुबान दे दी है, मैं उस तारीख तक आपका पैसा लौटा दूंगा।
आजकल क्या होता है कि कोई अगर जुबान भी देता तो उसकी कोई नहीं मानता, कोई नहीं सुनता, सीधा कहते भाई लिख के दे, अंगूठा लगवा के दे। तो कॉवेनेंट का मतलब होता है लिखित वचन पत्र, यानी वचन जो भी आपने प्रॉमिस किया है, जो भी आपने जुबान दिया वो आप लिखित देनी पड़ेगी, तो उसको कॉवेनेंट कहा जाता है। इसका सिनोनिम आप यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? कॉन्ट्रैक्ट। आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द केस आप सभी को पता है, कूपन भी सबको पता है, सेटलमेंट भी। आगे बढ़ते हैं, डेंटी। डेंटी होता है स्मॉल एंड ग्रेसफुल। स्मॉल होता है छोटा, ग्रेसफुल होता है सुंदर, ठीक है, हैंडसम भी आप इसे कह सकते हैं। तो डेंटी क्या होता है? स्मॉल एंड ग्रेसफुल। केयरफ्री चिंता मुक्त, फेमिनिन एंड हैप्पी ये तो पता ही है। डेलिकेसी डेलिकेट से बना है, डेलिकेट होता है सूक्ष्म महीन, जो नाजुक सा होता है उसको आप डेलिकेट कह सकते हैं, वहीं से डेलिकेसी शब्द बना है। नेक्स्ट वर्ड आपके सामने डिफरेंस होता है। डिफरेंस का मतलब सम्मान करना, रिस्पेक्ट करना होता है, रिवरेंस भी कह सकते हैं। इनडिफरेंस का मतलब उदासीन होता है। सिंपथी मतलब सिंपथी सहानुभूति कह सकते हैं। फ्लैटरी एंड फ्लर्ट मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। फ्लैटरी होता है खुशामद करना, किसी की झूठी तारीफ करना, किसी को कोई काम निकलवाने के लिए झूठ बोलना, उसकी झूठी प्रशंसा करना फ्लैटरी कहलाता है। डोरमेंट होता है इनएक्टिव, जैसे आप बैंक या पोस्ट ऑफिस में अगर आपने अकाउंट खुलवा रखा है तो आप एक साल के अंदर लेन देन नहीं करते हैं, ट्रांजैक्शन नहीं करवाते हैं, यानी ना ही आप निकलवाते हैं ना ही आप जमा करते हैं, तो आपका जो अकाउंट है वो डोरमेंट हो जाता है, इनएक्टिव हो जाता है। आप उसमें फिर पैसे का लेन देन नहीं कर सकते, पहले आपको उसकी जो फ्रीज हो गया वो तोड़वाना पड़ता है, ठीक है। तो डोरमेंट होता है स्लीपिंग, ये सो गया, अब स्लीपिंग है, इनएक्टिव भी कह सकते हैं। हम्बल होता है विनम्र आदमी जो अपने आप को दूसरों से कम समझता है। क्विक होता है तेज, एक्टिव होता है चुस्त आदमी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड आपके सामने ड्रामेटिक है। अब ये ड्रामेटिक दो इसके मीनिंग होते हैं ड्रामेटिक के, ये भी आप समझ लीजिए। एक तो ड्रामेटिक ड्रामा से बना, ड्रामा नहीं है नाटक जिसको बोलते हैं, नाटकीय है। भाई जो नाटक होता है वो देखने में बहुत अच्छा होता है, अगर कोई नाटक होगा तो देखने में तो अपने आप ही अच्छा होगा, मतलब भव्य होगा, शानदार होगा। तो इसका एक सिनोनिम हो जाएगा स्पेक्टेकुलर। क्या हो जाएगा? स्पेक्टेकुलर। स्पेक्टेकुलर, स्पेक्टेकल भी इसी से बना है। तो स्पेक्टेकुलर होता है वो चीज़ जो देखने में शानदार है, भव्य है, एलिगेंट, एक्सक्विजिट कह सकते हैं, स्प्लेंडर भी कह सकते हैं। एक दूसरा मीनिंग क्या होता है ड्रामेटिक का? ड्रामेटिक का मतलब होता है सडन। सडन का मतलब अचानक से कोई चीज़ हो जाना जिसकी कोई उम्मीद हमें ना थी। जैसे नोटबंदी एक प्रकार से ड्रामेटिक चेंज था, मतलब लोगों को विश्वास ही नहीं था कि नोटबंदी हो जाएगी। 370 आर्टिकल 370 का हटना एक प्रकार से ड्रामेटिक था, किसी ने सोचा ही नहीं था ऐसा कुछ। तो ड्रामेटिक का मतलब होता है कोई चीज़ जो सडन अचानक से चेंज हो जाती है, अचानक कोई चीज़ होती है बिना बताए होता है, उसको ड्रामेटिक कहा जाता है। अगर हम यहाँ पे ड्रामेटिक का ये मीनिंग लेके चलते हैं तो इसका मीनिंग हो जाएगा अनप्रेसिडेंट।
अगर ड्रामेटिक का मीनिंग ड्रामा है, नाटकीय है, तो इसका सिनोनिम होगा स्पेक्टेकुलर। अगर ड्रामेटिक का मतलब सडन है, जिसकी हमें उम्मीद ना थी, वो एकदम से हो गया, तो उसका यहाँ पे सिनोनिम हो जाएगा अनप्रेसिडेंट। तो इस बुक में यहाँ इसका आंसर लगा रखा है स्पेक्टेकुलर, तो यहाँ पर आप स्पेक्टेकुलर लगा सकते हैं, लेकिन इसके दोनों ही मीनिंग हैं, अनप्रेसिडेंट भी है, स्पेक्टेकुलर भी है। तो समझिए अब आगे। तो आप समझिए कि अनप्रेसिडेंट क्या होता है, तो इससे पहले आपको समझना पड़ेगा प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट क्या होता है? प्रेसिडेंट जैसे जो ये थोड़ा सा लॉ या कोर्ट का मामला है, कोर्ट का ये शब्द है। जो सुप्रीम कोर्ट होता है ना, वो कोई भी फैसला बहुत ही सोच समझ के सुनाता है। कोई भी फैसला वो एवे नहीं बता देता है, बहुत ज़्यादा सोच समझ के बताता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि मान लीजिए कोई केस है दो आदमियों के बीच में और उसके प्रति हाई कोर्ट ने या सॉरी सुप्रीम कोर्ट ने कोई फैसला सुना दिया, अगर वही सेम केस दूसरे लोगों पे हो जाए, यानी कोई अन्य दो लोग हैं वो अभी सेम ही केस के, के लिए कोर्ट में गए हैं, अब मान लीजिए हाई कोर्ट ने उनका दूसरा फैसला सुना दिया, तो सीधा वो क्लेम कर सकते हैं कि यही सेम केस का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दूसरा बताया था और आप हाई कोर्ट होके आपने दूसरा बता दिया, तो आप उस हाई कोर्ट पे क्लेम कर सकते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट कोई भी फैसला जो देता है वो बहुत ही ज़्यादा सोच समझ के देता है। तो देखो उसको हम प्रीसीडेंट कहते हैं। प्रीसीडेंट का मतलब होता है पुरोगामी, यानी जो पहले हो गया उसके बेस पर, यानी हम रेफरेंस ले लेते हैं। मान लीजिए आज से 10 साल पहले या 5 साल पहले कोई केस हुआ था, वही केस आज की कंडीशन में चल रहा है किसी दो व्यक्तियों के बीच में, तो हम जो पिछले वाला जो था प्रेसिडेंट, जो भी सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया था, तो वो हम वहाँ से रेफरेंस ले सकते हैं, वहाँ से गाइडलाइन ले सकते हैं। लेकिन अनप्रेसिडेंट का मतलब है कोई चीज़ पहले हुई ही नहीं, वो अचानक से हो गई जिसका हमें पहले पता ही नहीं था, वो सडन है, ड्रामेटिक है, तो वो अनप्रेसिडेंट हो जाएगा। तो उम्मीद आप दोनों बात समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। अब आगे थ्रिलिंग है। थ्रिलिंग का मतलब होता है एक्साइटमेंट हो जाना, ग्रेट फीलिंग ऑफ एक्साइटमेंट, बहुत ज़्यादा उत्तेजित हो जाते हैं हम। जैसे हम मैच जीतने वाले हैं तो बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट हो जाएंगे, या फिर हमें हमारी तैयारी बहुत अच्छी एग्जाम की, और जैसे एग्जाम दे के बाहर एग्जाम देने लगते हैं तो देखते हैं सारे क्वेश्चन हमें आते हैं तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हम हो जाते हैं। तो थ्रिलिंग होता है great feeling of excitement. Effective प्रभावशाली होता है। डूबियस बहुत ही कॉमन शब्द है, डाउटफुल मीनिंग होता है। डिस्प्यूटेबल होता है, झगड़े योग्य है। डुप्लीकेट, जो डुप्लीकेट है, डेंजरस, ये पता ही है। अगला शब्द है डुप्लीसिटी। डुप्लीसिटी डुप्लीकेट से याद कर सकते हैं, और डुप्लीकेट का मतलब धोखा होता है, डिसेप्शन कह सकते हैं। रिपीटिशन का मतलब बार बार रिपीट होना। आर्टलेसनेस बिना आर्ट का होना। क्लेवरनेस चतुराई। इटरनल भी रिपीट हो चुका है। इटरनल होता है परपेचुअल, इसका सिनोनिम परपेचुअल है, हालांकि प्रोलोंग्ड भी होता है। इनन्यूमरेबल अनगिनत, जिसके नंबर, नंबर नहीं की, की जा सकती, अकाउंटिंग नहीं की जा सकती। इमेजरेबल जो मापा नहीं जा सकता है। इवेंट्स का मतलब क्या होता है? इवेंट्स का मतलब शो करना होता है, दिखाना होता है, ठीक है। लुक का मतलब देखना, ट्राई प्रयत्न करना, अप्लाई लगाना होता है। आगे बढ़ते हैं।
अगला शब्द आपके सामने इवोक्ड है। इवोक का मतलब होता है कोल्ड फोर्थ। देखो कोल्ड फोर्थ का मतलब होता है एक ऐसा सोर्स जिससे पुरानी यादें, मतलब जो भी पुरानी हमारे साथ घटना घटी थी कभी, वो याद आ जाती हैं, तो वो इवोक होता है। जैसे कई बार आप कोई सॉन्ग सुनते होंगे, सॉन्ग सुन के आपको पुरानी यादें याद आती होंगी, या आप किसी ऐसी जगह पे गए हैं जहाँ पहले रहा करते थे, वो खंडर हो चुका है, तो उससे भी आपको पुरानी यादें आ जाती हैं, ताज़ा हो जाती हैं, नई हो जाती हैं। जैसे मान लीजिए पहले आप मामा के घर रहा करते थे और वहाँ से अब आप आ गए तो बहुत सालों बाद वहाँ पे गए हैं, तो वहाँ जाने के बाद आपको पुरानी पुरानी यादें ताज़ा हो गई हैं। तो योग का मतलब होता है कोई एक ऐसा सोर्स जिससे हमारी पुरानी जो यादें हैं वो ताज़ा हो जाती है, वो इवोक हो जाता है, और इसका सिनोनिम यहाँ पे कोल्ड फोर्थ हो जाएगा। स्कैप का मतलब होता है बच के निकल जाना, प्रोड्यूस का मतलब पैदा करना, समन्ड आपने सुना होगा, समन का मतलब बुलावा होता है ऑफिशियली। फ्लैबरगेस्टेड होता है चकित हो जाना, सरप्राइज, शॉक्ड, एस्टोनिश्ड, डमफाउंडेड, जो चकित हो जाते हैं। स्केर्ड का मतलब भयभीत, एम्बेरेस्ड होता है लज्जित, ह्यूमिलिएटेड भी अपमानित होता है। फ्लिमजी होता है पतला, वीक भी आप इसे कह सकते हैं। स्ट्रोंग मजबूत, जस्टिफाइड, इम्पल्स, ये आप समझिए जस्टिफाइड आपको पता है। इम्पल्सिव वो आदमी होता है जो आवेग में या गुस्से में होता है। देखिए इम्पल्स क्या होता है, मैं इसको वैसे साइंस की भाषा में समझा देता हूँ कि इम्पल्स क्या होता है, ठीक है। देखो ये वेव होती है, ठीक है, ये वेव होती है, तो ये जो ऊपर वाली चीज़ें हो ना, ये इम्पल्स है। इम्पल्स का मतलब आवेग होता है। आवेग का मतलब ये होता है जैसे आपको कई बार बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया अचानक से, तो आप इम्पल्स में हो, आप इम्पल्सिव हो। मान लीजिए आपके सामने ऐसी सिचुएशन पैदा हो गई कि मान लीजिए आपके सामने आपके घर वाले को पीट दिया किसी को, या आपके सामने आपने घर वालों की हत्या कर दी, तो आप बहुत ज़्यादा आवेश में आ जाओगे, क्रोध में आ जाओगे, तो वो इम्पल्सिव आदमी कहलाता है। उम्मीद आप समझ गए होंगे इम्पल्सिव क्या होता है। तो आगे बढ़ते हैं। इम्पल्सिव हो गया क्लियर, कहाँ पे थे हम, यहाँ पे, ठीक है। अब आगे देखेंगे तो गैरिस गोडी मैं बहुत बार बता चुका हूँ, जो भड़कीला होता है, कलरफुल होता है, लूरिड होता है। गोडी, ये मैंने पिक्चर भी आपको दिखाई थी एक महिला की जिसमें उसने रंगीन कपड़े पहन रखे थे चमकदार। तो गैरिस गोडी कलरफुल जो बहुत ज़्यादा भड़कीला होता है, ठीक है। अनयूजुअल जो असाधारण है, एक्साइटिंग होता है, कंफ्यूज्ड ये आपको पता ही है। आगे बढ़ते हैं इम्प्लेकेबल। अगला शब्द आपके सामने क्या है, इम्प्लेकेबल, इम्प्लेकेबल को कहेंगे अनअपीजेबल। अपीज का मतलब होता है शांत करना, अपीज का मतलब क्या होता है? शांत करना। अपीजेबल होता है शांत करने योग्य, अनअपीजेबल हो जाएगा शांत करने ये न योग्य, जिसको आसानी से शांत नहीं किया जा सकता, आसानी से नहीं मनाया जा सकता है, वो जेंटल नहीं होता है, वो रूड होता है, एक प्रकार का हट्टी होता है, ठीक है। तो इम्प्लेकेबल हो गया, समझ में आ गया होगा। अब रिलेंट क्या होता है? रिलेंट का मतलब होता है आसानी से मान जाना, अपना कोई एम था वो आसानी से चेंज कर लेना, दृढ़ निश्चय ना होना। रिलेंटलेस इसका उल्टा हो जाएगा, रिलेंटलेस हो जाएगा डेटरमाइंड, दृढ़ निश्चयी या स्टीड फास्ट भी आप इसे कह सकते हैं, ठीक है। डेंजरस खतरनाक होता है, हैजार्डस भी कह सकते हैं इसको, ठीक है, पेरिलस भी कह सकते हैं। कोरेजियस होता है उत्साही, कोरेजियस क्या होता है? उत्साही, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला शब्द आपके सामने इंडिक्ट होता है। इंडिक्ट का मतलब आरोप लगाना, एक्यूज करना होता है। इंट्रैपमेंट का मतलब होता है, ट्रैप क्या मतलब क्या होता है? जाल। इंट्रैप क्या होता है? जाल में फंसाना। इंट्रैपमेंट हो गया एक प्रकार से जाल में फंसाया हुआ कोई आदमी, ठीक है। यह प्रोसेस होती है इंट्रैपमेंट, मतलब ट्रैप में या फंसाने की प्रक्रिया को भी इंट्रैपमेंट कह सकते हैं। अगला शब्द आ जाओ इंडोक्ट्रिनेशन। ये बहुत अच्छा शब्द है, इसको समझना पड़ेगा आप लोगों को। देखो इंडोक्ट्रिनेशन क्या होता है। देखो अगर देखो कई टीचर कैसे होते हैं कि वो हमेशा मनवाने की बात करते हैं। जैसे उसने कोई रूल बता दिया, कोई फॉर्मूला बता दिया, तो वो कहेंगे भाई इसको याद करो, इसकी कोई इसका बेसिक क्या है, कहाँ से इसका ओरिजिन हुआ है, कुछ नहीं, आप सीधा याद करो, रट्टा मारो, जो मैंने कह दिया वही अल्टीमेट है, जो है वही है, क्यों आया, कैसे आया, कहाँ से आया, कोई मतलब नहीं होता है। जो टीचर ने बोला वही बच्चों ने लिख लिया, वही याद कर लिया, किसी के मन में कोई जिज्ञासा नहीं है कहाँ से आया, क्यों आया, कैसे आया, कुछ नहीं है। मतलब उसको क्या कहते हैं, इंडोक्ट्रिनेशन कहते हैं। इंडोक्ट्रिनेशन का मतलब होता है कि हम कोई भी बात हमसे जो सिखाई जाती है, पढ़ाई जाती है, याद करवाई जाती है, हम सीधा आंख बंद करके अंधविश्वास करके उस बात को याद कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं, सीख लेते हैं, लेकिन हम अपने मन में कोई क्वेश्चन नहीं उठा पाते, क्यों आया, कैसे आया, कहाँ से आया, जो कह दिया वही सत्य है। ये होता है इंडोक्ट्रिनेशन। इसका जस्ट अपोजिट होता है टीचिंग। टीचिंग का मतलब होता है कि जो भी टीचर ने पढ़ा दिया है आप लोगों को, तो टीचर कहेगा भाई अगर आपके मन में कुछ भी क्वेश्चन आता है, कैसा भी क्वेश्चन आता है, कहीं से भी कोई क्वेश्चन निकलता है, तो आप पूछो, आप डिस्कस करो, आप मानो मत। जो मैंने बता दिया वो परम सत्य नहीं है, आप उसको ऐसे मत मानो कि हमने मान लिया जो है, नहीं। अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन आता है, कोई डाउट आता है, कोई क्वेरी होती है, कोई क्वेश्चन आता है, तो आप जस्ट पूछिए, तो वो टीचिंग होती है। तो टीचिंग का मतलब होता है कि बच्चों को इंकरेज करना, उनको इनोवेटिव बनाना, क्रिएटिव बनाना, उनको मतलब जिज्ञासु बनाना। और इंडोक्ट्रिनेशन का मतलब होता है भाई रट्टा मारो, जो बता दिया वो याद करो और अपना एग्जाम निकलो, बात खत्म, ठीक है। तो ये होता है इंडोक्ट्रिनेशन। उम्मीद आप समझ गए होंगे ये बात। आगे बढ़ते हैं। आगे इंड्यूसमेंट मैं बहुत बार बता चुका हूँ। इंड्यूस का मतलब होता है पैदा करना, कोई चीज़ पहले नहीं थी आपने उसके अंदर पैदा कर दिया, वो इंड्यूस कहलाता है, ठीक है। अगला शब्द इंडिजेंट है। इंडिजेंट का मतलब वेरी पुअर होता है। इंडिजेंट क्या होता है? वेरी पुअर। इसको मैं याद करा देता हूँ अच्छे से। देखो इंडिजेंट याद कैसे करेंगे? एक तो है इंडी और दूसरा है जेंट। जेंट तो आप समझते होंगे। इंडी होती है ना, जैसे मटका है, है ना, मटका लेके चलते हैं तो इंडी अपनी भाषा में इंडवा भी कहते हैं। इंडवा शायद बड़े वाला होता है और इंडी जो छोटे वाली होती है, ठीक है। तो इंडी तो कुआ पूज पूजने वगैरह जाते तब भी ऐसा कुछ करके जाते हैं कि इंडी जो भी है, आप समझ गए होंगे, उम्मीद है। तो देखो इंडी और जेंट। अब मान लीजिए अमूमन क्या होता है, जो इंडी लेके चलती है वो अमूमन महिलाएँ होती हैं, ठीक है। लेकिन इंडी अगर जेंट के सिर पे हो, ठीक है, इंडी अगर जेंट के सिर पे हो तो मतलब जो लोग मजदूरी करते हैं, जो लोग दिहाड़ी वगैरह करते हैं, जो लेबर होती है, अमूमन वो ऐसा काम करते हैं। तो आप समझिए कि अगर इंडी लेडी के ऊपर है तो ठीक है, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर इंडी जेंट के ऊपर होगी ना बच्चे, तो आप समझेंगे कि वो आदमी कितना गरीब होगा, क्योंकि अगर इंडी जेंट के ऊपर है इसका मतलब वो मजदूरी कर रहा है। अगर वो मजदूरी कर रहा है, अगर वो लेबर है तो वो पुअर है। तो आपको याद करने का बस मैंने एक ट्रिक बताई है कि इंडी जेंट क्या होता है। इंडी जेंट के ऊपर रखी गई, अगर इंडी जेंट के ऊपर रखी गई तो अपने मन में इमेज बन जानी चाहिए, दिमाग में इमेज बन जानी चाहिए कि वो पुअर रहा होगा, लेबर रहा होगा, ठीक है। उम्मीद आप इतनी बात समझ गए होंगे। तो देखो इंडिजेंट एक मिनट ऊपर है, इंडिजेंट क्या हो गया? पुअर। बाकी आप सभी को पता है गिल्टी वगैरह। आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द आपके सामने इनोक्वस होता है। इनोक्वस होता है हार्मलेस, बिना हानि का। अबोमिनेबल होता है डिटेस्टेबल, डेस्पिकेबल, अबोर भी कह सकते हैं, मतलब घृणा करने योग्य है। हार्मफुल हानिकारक होता है, यूजफुल लाभदायक होता है। इन्वेंडो इनोवेशंस क्या, इंसिनुएशन, सॉरी इन्वेंडोज क्या होता है, इंसिनुएशन, ये भी आपको समझना पड़ेगा क्या होता है, ठीक है। इन्वेंडोज इंसिनुएशन, इन्वेंडोज इंसिनुएशन, ये क्या होता है इसको आप समझिए।
देखो कई बार ना हम डायरेक्टली कोई बात नहीं कहते हैं। देखो मैं इसका एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए एक घर में चोरी हो गई, ठीक है, मान लीजिए एग्जांपल देते हैं, एक घर में चोरी हो गई, यहाँ पे बहुत सारे आदमी हैं, ठीक है, और इन आदमियों से पूछा गया, मतलब ये आदमी है, इसका नाम A B C D and E है, ठीक है, तो ए बी सी डी ये पांच आदमी हैं। अब कहीं पे चोरी हो गई घर में, और जब पूछताछ की गई तो मान लीजिए सी को हमने रेफरेंस मान लिया, सी से पूछा गया, तो हमने कुछ नहीं कहा, सीधा बोल दिया कि सी, मतलब देखो मान लीजिए सब शांत हैं, घर में चोरी हो गई, ये सारे घर के मेंबर ही हैं, फैमिली मेंबर ही हैं, ठीक है, मतलब ये सिचुएशन आप बनाओ घर में कि मान लीजिए घर में चोरी हो गई है, कोई बड़ी चोरी हो गई है, मान लीजिए किसी ने पचास हज़ार रुपये निकाल लिए, आपने अलमारी में रखे थे पचास हज़ार रुपये निकाल लिए, ठीक है, किसी ने निकाल लिए और घर में ही निकाले हैं, तो घर वाले ही हैं, और घर वाले जब मम्मी पापा मान लीजिए पूछते हैं, पांच मान लीजिए यहाँ पे हैं, तो मान लीजिए किसी एक से कहा, मान लीजिए सी से कहा, सी से सीधा बोले कि ये ईमानदार है, चोरी नहीं कर सकता, मतलब ये चोर नहीं है। आप समझ गए ना, किसी को कुछ बोला नहीं, सीधा बोला सी चोर नहीं है, ये चोरी नहीं कर सकता, तो आप समझ गए होंगे कि आप इनडायरेक्टली सी को चोर बोल रहे हो, क्योंकि आप बाकी चार को छोड़कर अगर सी को ही फोकस मान रहे हो, सी को ही रेफरेंस आपने मान लिया है, बाकी चार का मतलब चार को तो कुछ कहा नहीं, आपने सीधा सी को बोल दिया। इसका मतलब ये कि आप ना डायरेक्टली तो बोल नहीं पाए, आपने इनडायरेक्टली उसको बोल दिया कि भाई तू चोर है। आप समझ गए इतनी सी बात, यानी रेफरेंस देके इनडायरेक्टली हिंट के साथ, डायरेक्ट नहीं बोलना, सीधा नहीं बोलना भाई सी तू चोर पे निकाल दे, नहीं, आप थोड़ा सा हिंट देते हो, थोड़ा सा इनडायरेक्ट रेफरेंस लेते हो, तो उस चीज़ को क्या कहते हैं, इन्युएंडोज। क्या कहते हैं उसको, इन्युएंडोज। इन्युएंडोज का सिनोनिम क्या हो जाएगा, इंसिनुएशंस। इन्युएंडो का सिनोनिम क्या हो जाएगा, इंसिनुएशंस, ठीक है। इंडिकेशंस होता है इंडिकेट करना, इंडिकेटर भी आपने सुने होंगे, सूच संकेत करना। इंस्पायरिंग कोट वो होते हैं जो इंस्पायर प्रेरणादायक विचार होते हैं। विटी रिमार्क होते हैं, रिमार्क का मतलब टिप्पणी, विटी का मतलब बुद्धि वाले, तो बुद्धि वाले टिप्पणी कह सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला शब्द आपके सामने। नेक्स्ट वर्ड इंसोलेंट, ये बहुत बार बता चुका हूं मैं, इनको सोलंदे भाई रूड होते हैं। देखो insolent, impertinent, impudent, rude, uncivilised, ill mannered, तो यहाँ पे आप कहेंगे इंसल्टिंग, जो दूसरों की इंसल्ट करता है। वॉयलेंट हिंसक होता है, पोलाइट विनम्र होता है, फ्रीवलस होता है मूर्खतापूर्ण, फ्रीवलस क्या होता है, मूर्खतापूर्ण। अगला शब्द इरिवरेंस, बहुत बार बता चुका हूँ, इरिवरेंस होता है असम्मान करना, डिसरिस्पेक्ट करना। क्रुएल्टी का मतलब क्रूअल आपने सुना होगा, क्रूअल होता है निर्दयी, निर्दयता कह सकते हैं।
बाकी आपको पता है। लेटेंट का मतलब हिडन होता है। लेटेंट का मतलब क्या होता है? हिडन, छुपा हुआ। प्राइमेटिव होता है जो प्राइमरी से संबंध होता है, प्राथमिक से संबंध होता है, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है, ठीक है। पोटेंट होता है, शक्ति, टैलेंटेड आपको पता है। मैसिव का मतलब होता है टोटल। मैसिव का मतलब क्या होता है? टोटल। मैसिव क्या होता है? टोटल, ठीक है। टोल लंबा होता है, लार्ज इन साइज, लिटिल आप सभी को पता है। अगला शब्द आपके सामने अबनॉक्सियस। अगला शब्द आपके सामने क्या? अबनॉक्सियस। ऑब्नॉक्सियस होता है मतलब बहुत ही गंदा कह सकते हैं आप इसे, डिस्गस्टिंग इसका सिनोनिम होता है, ठीक है। डिस्गस्टिंग, डिस्गस्टिंग आप समझ गए होंगे कि जो मतलब डिस्गस्टिंग जैसे अंत में छी छी बोलते हैं ना, छी छी गंदा, तो डिस्गस्टिंग होता है अबनॉक्सियस। डिप्रेसिंग भी पता है, फिल्थी गंदा होता है, एरोगेंट घमंडी होता है, पेनेसिया भी सबको पता होता है, क्योर ऑल रामबाण दवाई। फ्लैटर का मतलब फ्लैटर करना, खुशामद करना, झूठी तारीफ करना, प्रेज प्रशंसा करना, इनएक्टिविटी होता है, आपको पता है। प्रैग्मेटिक प्रैक्टिकल होता है। आपको कमेंट करके बताना है कि प्रैग्मेटिक प्रैक्टिकल होता है, मैंने एक और मीनिंग बताया था, प्रैक्टिकल उसका सिनोनिम है, तो आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है, कौन सा ऐसा वर्ड मैंने आपको बोला था जिसका एक मीनिंग प्रैक्टिकल होता है। बाकी आपको पता कोजल होता है, कारक संबंधी, ठीक है। रिपेरेशन क्या होता है? रिपेरेशन होता है कंपनसेशन, मुआवजा जिसको आप बोल सकते हैं। रिपरेशन क्या होता है? कंपनसेशन, मुआवजा इसको आप बोल सकते हैं। कोरिलेशन आप सभी को पता है। एस पर्सन, ये आप समझिए एस पर्सन क्या होता है, एस पर्सन इसको आप समझना पड़ेगा। देखो एस पर्सन क्या होता, तो एस नीचे लिख दिया मैंने पर्सन, तो अब इसका मैंने वैसे मैं क्लास में भी आपको बता चुका हूँ, लेकिन अब भी आप समझ लीजिए। ऐश्वर्या राय आपने सुना है, ऐश्वर्या राय बच्चन आप कह सकते हैं अभी। तो आपने लव स्टोरी सुनी होगी सलमान खान और ऐश्वर्या राय की। तो सलमान खान और ऐश्वर्या राय के बीच में अफेयर आप कह सकते हैं। तो जब इन दोनों के बीच में था कुछ, तो एक घटना की बात थी जो न्यूज़ में आई थी उस टाइम पे, अगर आपने पढ़ी होगी, बहुत ही पुरानी बात आप सभी को तो पता ही है, ठीक है, बहुत ज़्यादा टाइम हो गया। तो उस समय उस आ, मतलब न्यूज़ में था कि सलमान खान ने शराब पीकर ऐश्वर्या राय के घर में मतलब घुसना चाहा, उससे बदतमीजी करनी चाहिए, मतलब ये ऐश्वर्या राय के बयान थे या कुछ भी था, जो भी आप समझ लीजिए। तो ऐश्वर्या राय ने क्या किया, एस से याद रखेंगे ऐश्वर्या राय। तो ऐश्वर्या राय एक ऐसी पर्सन है, एक ऐसी व्यक्ति है वो जिसने सलमान खान की जो भी उसकी रेपुटेशन है, जो भी उसका स्टेटस है, जो भी उसकी इंटीग्रिटी है, या जो भी उसने कमाया है आज तक है, उस पर दाग लगाने की कोशिश की है। मतलब मैं बस एग्जाम्पल से आपको समझा रहा हूँ, ऐसे मतलब आप पर्सनली मत लेना किसी भी बात को।
मैं बस आपको बता रहा हूँ कि एस पर्सन से याद रखेंगे कि ऐश्वर्या राय ऐसी पर्सन है जिसने सलमान खान के रेपुटेशन के ऊपर दाग लगाने की कोशिश की थी, ये बात न्यूज़ में डाल के। तो एस पर्सन से याद रखेंगे कि किसी भी आदमी की, अ, मतलब जो, अ, रिस्पेक्ट होती है, रेपुटेशन होती है, उसके ऊपर अटैक करना एक प्रकार से, ठीक है, मतलब आप समझ गए होंगे, उसको गलत प्रूव करने की कोशिश करना उस आदमी को, ठीक है। डेलीगेशन प्रतिनिधित्व, ये आपको पता ही होगा। अगला शब्द आपके सामने सैल्यूटरी। सैल्यूटरी होता है बेनिफिशियल, गुड फॉर हेल्थ कह सकते हैं। प्रीमेच्योर होता है जो मैच्योर से पहले ही होता है, प्रीमेच्योर बेबी आपने सुना होगा। टेरिबल भयानक होता है, डिजास्टर्स आपदाजनक कह सकते हैं आप इसे, ठीक है। श्रिंक का मतलब कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे श्रीवल आप कहेंगे। कॉन्ट्रैक्ट का मतलब होता है श्रिंक का मतलब होता है सिकुड़ जाना, ठीक है। फिजिशियंस रिड्यूस कम करना है, आपको पता ही होगा, ठीक, कॉन्ट्रैक्ट भी कह सकते हैं। अगला शब्द है सोपोरोफिक। सोपोरोफिक होता है स्लीप इंड्यूसिंग, ठीक है। स्पोरोफिक का मतलब होता है स्लीप इंड्यूसिंग, मतलब जिसको देखकर नींद आ जाए ना। कई बार ऐसी होती हैं चीज़ें या ऐसी सिचुएशन हमारे सामने होती हैं कि जैसे मान लीजिए आराम से हवा चल रही नेचुरल और हमें नींद आने लगती है, या कहीं हम सफ़र कर रहे हैं बस में नींद आने लगती है, यानी कुछ एक ऐसी कारक हैं, कुछ एक ऐसी चीज़ें हैं जो हमें मजबूर करती है हमें नींद आए, तो वो स्लीप इंड्यूसिंग होती है। स्पोरोफिक। सूदिंग होता है शांत करने वाला, टेरिफिक, सुप्रीम, ये आपको पता है। अब हम बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे। वैग्री होता है इम्पल्स, इम्पल्स होता है आवेग, जोश, गुस्सा, ठीक है, आप इसे कह सकते हैं। तो वैग्री समझ में आ गया, इम्पल्सिव आदमी होता जो आवेश में रहता, गुस्से में। बाकी आप सभी को पता ही है, उम्मीद है। कंपेनियनशिप, तो कंपेनियन से आप जानते होंगे। अब अगला शब्द है कोएक्स। कोएक्स का मतलब होता है परसुएड, मनाना, खुशामद करना किसी चीज़ को। पेसिफाई शांत करना, पुलिस पढ़ लीजिए, आपको पता है, ठीक है। अगला शब्द रिनाउंड। रिनाउंड क्या होता है इसको समझ लीजिए आप यहाँ पे। रिनाउंड होता है famous, renowned, illustrious, eminent, famous, popular. Notorious होता है कुख्यात आदमी जो फेमस होता है नेगेटिव चीज़ों की वजह से, ब्रेव वगैरह आप जानते ही हैं। नेक्स्ट वर्ड आपके सामने ब्लेज। ब्लेज का मतलब फायर, रेज गुस्सा। मैंने, अ, रस का एक सिनोनिम बताया था डैश, और डैश आप लोगों को याद होगा कि तेजी से भाग जाना, है ना, डैश मैंने कल की क्लास में बताया था। मार्क चिन्ह होता है। टेंजेंशियल क्या होता है इसको भी आप समझ लीजिए, मैथ की भाषा आप इतना तो जानते होंगे। मान लीजिए कोई सर्कल है और सर्कल के ऊपर कोई रेखा अगर स्पर्श करके जाती है, टच करके जाती है, तो ये टेंजेंशियल है। ये मैंने अंदर थोड़ा वैसे बना दिया, दोबारा से बना देता हूँ। मान लीजिए कोई सर्कल है और इस सर्कल से थोड़ी सी टेंजेंट है ये वाली, और इसको टच करती हुई जाती है तो ये टेंजेंशियल है, ठीक है, जो अंदर नहीं घुसती है। तो सुपरफिशियल, सुपरफिशियल होता है जो सुपरफिशियल होता है, सतही जो होता है उसका सुपरफिलियल, सुपरफिशियल रिलीवेंस कह सकते हैं। पार्टली होता है जो पार्ट से संबंध होता है, फोर्सफुली ज़बरदस्ती, फिटफुली आपको पता ही है। आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द आपके सामने ट्रांसपेरेंट, ये सबको पता है, क्लियर होता है। ट्रांसलूसेंट होता है पारभासी, जिसमें आर पार धुंधला दिखाई देता है। ओपैक होता है अपारदर्शी, शार्प तो पता ही है। फ्रूटलेस होता है, यूजलेस का यूज़ नहीं कर सकते, बाकी आपको पता है। अब एक मिनट रिवीजन ले लेते हैं जल्दी से। देखिए सबसे पहला वर्ड सिवलस। सिवलस वो आदमी होता है जिसके मन में औरतों के प्रति रिस्पेक्ट होती है, गैलेंट कह सकते हैं। कवनेंट होता है लिखित वचन पत्र होता है, कॉन्ट्रैक्ट कह सकते हैं। डेंटी का मतलब स्मॉल एंड ग्रेसफुल होता है, छोटा एवं सुंदर। डिफरेंस का मतलब होता है सम्मान, रिस्पेक्ट कह सकते हैं। डोरमेंट होता है इनएक्टिव स्लीपिंग कह सकते हैं। ड्रामेटिक के दो मीनिंग होते हैं, अनप्रेसिडेंटेड भी और एक स्पेक्टेकुलर। इस बुक में स्पेक्टेकुलर है तो आप स्पेक्टेकुलर पर निशान लगाएंगे। डूबियस होता है डाउटफुल, यानी ए ऑप्शन हो जाएगा। डुप्लिसिटी होता है डुप्लीकेट जो चीज़ होती है वो धोखा देती है, डिसेप्शन हो जाएगा। इटरनल होता है अनंत, परपेचुअल, इसका यहाँ पे हो जाएगा प्रोलोंग्ड भी कह सकते हैं। इवेंट्स होता है शो होना, ठीक है। अगला शब्द है इवोक। इवोक का मतलब होता है पुरानी चीज़ें याद हो जाना, पुरानी चीज़ें ताज़ा हो जाना, कोल्ड फोर्थ कह सकते हैं। फ्लेबरगेस्टेड होता है डमफाउंडेड, एस्टोनिश्ड कह सकते हैं। फ्लिमजी होता है वीक, फ्लिमजी क्या होता है वीक। गैरिस गोडी होता है, इम्प्लेकेबल होता है, अनअपीचेबल जिसको अपीज नहीं किया जा सकता, शांत नहीं किया जा सकता, मनाया नहीं जा सकता। इंडिक्ट होता है एक्यूज, आरोपित करना। अगर इंडिजेंट के ऊपर है तो गरीब होगा। इनोक्वस हार्मलेस है जो हानि नहीं पहुंचाता। इन्वेंडोज क्या होता है, इन्वेंडोज आपको बताता है इंसिनुएशंस, हिंट देते हैं। इंसोलेंट क्या होता है, इंसल्टिंग, ये बहुत बार पढ़ा चुका हूँ। इरिवरेंस होता है डिसरिस्पेक्ट। लेटेंट होता है हिडन। मेसी होता है लार्ज इन साइज, मेसी का मतलब क्या होता है लार्ज इन साइज, ठीक है। ऑब्नॉक्सियस होता है डिस्गस्टिंग कह सकते हैं। पेनेसिया रामबान क्योरोल। प्रैग्मेटिक होता है प्रैक्टिकल। रिपेरेशन का मतलब होता है यहाँ पे कंपनसेशन। सेल्यूटरी का मतलब बेनिफिशियल। श्रिंक का मतलब क्या होता है श्रीवल, श्रिंक क्या होता है श्रीवल। स्पोरिफिक होता है स्लीप इंड्यूसिंग। वैगरी होता है इम्पल्स, आवेग, जोश, गुस्सा। कोएक्स का मतलब परसुएड, मनाना हो सकता है। रिनाउंड का मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं, रिनाउंड का मतलब होता है फेमस। ब्लेज का मतलब फायर। टेंजेंशियल होता है सुपरफिशियल रिलीवेंस। ट्रांसपेरेंट क्लियर और फ्रूटलेस क्या होता है यूजलेस। तो ये हमने सिनोनिम की क्लास को ख़त्म कर दिया है। तो उम्मीद आप सारे बच्चे साथ के साथ इनको पढ़ रहे होंगे। अगर आप साथ के साथ नहीं पढ़ेंगे तो आप एक साथ कभी भी वोकैब याद नहीं कर सकते। तो thank you for today enjoying the class.